हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे NCERT कक्षा7 विज्ञान का छठा अध्याय, मौसम, जलवायु तथा जलवायु के अनुरूप जंतुओं द्वारा अनुकूलन। इस अध्याय के प्रश्नोत्तर इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, उन घटकों के नाम बताइए जो किसी स्थान के मौसम को निर्धारित करते हैं। तो इसका उत्तर है मौसम घटक तापमान, आर्द्रता, वर्षा एवं वायु वेग। दूसरा प्रश्न, दिन में किस समय ताप के अधिकतम और न्यूनतम होने की संभावना होती है? तो इसका उत्तर है दिन का अधिकतम तापमान समय दोपहर के बाद तथा न्यूनतम तापमान प्रातःकाल में होता है। तीसरा प्रश्न, दीर्घ अवधि के मौसम का औसत जलवायु कहलाता है। किसी स्थान पर बहुत कम वर्षा होती है और उस स्थान का तापमान वर्ष भर उच्च रहता है। इस स्थान की जलवायु गर्म और शुष्क होगी। चरम जलवायुवीय परिस्थिति वाले पृथ्वी के दो क्षेत्र ध्रुवीय और उष्णकटिबंधीय हैं। मतलब ध्रुवीय क्षेत्रों में तापमान सबसे कम होता है और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में तापमान सबसे अधिक होता है। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित क्षेत्र की जलवायु का प्रकार बताइए। जम्मू और कश्मीर की जलवायु कैसी होती है? तो यहाँ पर देखिए, जल जम्मू और कश्मीर की है आर्द्र, है ना, ठंडी, ठंडी को बोलते हैं हम क्या, एक तरीके से शुष्क, शुष्क और आर्द्र एक तरीके से बोले। यहाँ पर जम्मू कश्मीर की जो जलवायु है वो गर्म एवं आर्द्र। केरल की जलवायु है अति गर्म और आर्द्र। राजस्थान की गर्म और शुष्क। उत्तर भारत की आर्द्र। तो इस तरह से जलवायु है। भारत में ज्यादातर जो जलवायु है वो शुष्क और शुष्क होती है। मौसम और जलवायु में से किसमें तेजी से परिवर्तन होता है? मौसम में। जंतुओं कुछ विशेषताओं की सूची नीचे दी गई है। आहार मुख्यतः फल है, सफेद बाल फर, प्रवास की आवश्यकता, तीव्र ध्वनि, स्वर ध्वनि या तेज ध्वनि।
पैरों के चिपचिपे तलवे। ये हम जानवर के बारे में बात कर रहे हैं कि किस प्रकार के जानवरों की किस विशेषताएं हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम आहार मुख्यतः फल है, किस प्रकार के जंतुओं का आहार मुख्यतः फल है, है ना। तो यहाँ पर देखिए, इनको आप यहाँ पर देख पाओगे। आहार मुख्यतः फल उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में रहने वाले जीवों का आहार फल होते हैं। सफेद फर और बाल ये ध्रुवीय क्षेत्र में होते हैं। प्रवास की आवश्यकता, ध्रुवीय क्षेत्र और उष्णकटिबंधीय वर्षावन वाले जानवरों को प्रवास की आवश्यकता होती है। तीव्र ध्वनि, तीव्र स्वर ध्वनि, ध्रुवीय क्षेत्र और उष्णकटिबंधीय वर्षावन। पैरों के चिपचिपे तलवे, उष्णकटिबंधीय वर्षावन। त्वचा के नीचे वसा की मोटी परत ध्रुवीय क्षेत्र में। चौड़े और बड़े नखर ध्रुवीय क्षेत्र में और चटक रंग वाले उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में। मजबूत पूंछ उष्णकटिबंधीय वर्षावन। लंबी तथा बड़ी चोट, ये भी उष्णकटिबंधीय वर्षावनों के जीवों की खासियत होती है। सातवां प्रश्न, उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की विशाल जनसंख्या को आवास प्रदान करते हैं, यह समझिए कि ऐसा क्यों है। उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की जलवायु पौधों एवं जंतुओं की बहुत बड़ी संख्या के अनुरूप है। यहाँ की जलवायु आर्द्र एवं गर्म है। इन क्षेत्रों में सामान्यतः पंद्रह डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है। वे वर्ष वे पूरे वर्ष दिन और रात लगभग समान होते हैं। इन क्षेत्रों में काफी वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की ये सभी परिस्थितियां पौधों और जलवायु की विभिन्न किस्मों को बढ़ावा देती है। आठवां प्रश्न, उदाहरण सहित समझाइए कि किसी विशेष जलवायु परिस्थिति में किसी कुछ व विशिष्ट जंतु ही जीवन यापन क्यों करते क्यों पाए जाते हैं। उत्तर है इसका, जंतु उन्हीं परिस्थितियों में जीवित रहने के अनुकूलित होते हैं जिसमें वे रहते हैं। ध्रुवीय क्षेत्रों एवं उष्णकटिबंधीय वर्षा वर्षावन क्षेत्रों में चरम जलवायु परिस्थिति होती है। वे जंतु इन क्षेत्रों में रहते हैं। वे अपनी आवश्यकता एवं परिवेश के अनुसार अच्छे प्रकार से अनुकूलित होते हैं। जैसे ध्रुवीय भालू और ध्रुवीय पेंगुइन क्षेत्रों में रहने में अच्छी प्रकार से अनुकूलित है। इनके शरीर पर फर होते हैं और त्वचा के नीचे वर्षा की वसा की एक मोटी परत होती है जो उन्हें ठंड से बचाती है। नवा प्रश्न, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में रहने वाला हाथी किस प्रकार अनुकूलित है? तो इसका उत्तर है वर्षा उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में रहने वाला हाथी वहां की परिस्थितियों के लिए अनुकूलित होते हैं। जैसे हाथी की लंबी सूंड उनकी सूंघने की शक्ति को अच्छा बनाती है। इससे इसके दो रूपांतरित दांत होते हैं जो उसकी पसंद के वृक्षों की छाल को छीलने में सहायता करते हैं। भोजन की स्पर्धा के बावजूद हाथी रूपांतरित दांतों के कारण आसानी से भोजन जुटा लेते हैं। हाथी के बड़े बड़े कान हल्की से हल्की ध्वनि को भी सुनने में सहायक होते हैं।
यहाँ पर आपको एमसीक्यूज मिलेंगे, वैकल्पिक प्रश्न। दसवां प्रश्न, कोई मशहूर जंतु जिसके शरीर पर धारियां होती हैं, अपने शिकार को पकड़ने तो इस समय बहुत तेजी से भागता है, इसके पाए जाने की संभावना है किस क्षेत्र में? तो इसका सही आंसर है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। ठीक है, और इसका उत्तर चीता या फिर टाइगर। ग्यारहवां प्रश्न, ध्रुवीय भालू के अत्यधिक ठंडी जलवायु में रहने के लिए कौन सी विशेषताएं अनुकूलित है? श्वेत बाल या फर, त्वचा के नीचे वसा और तीव्र सूंघने की क्षमता। क्या उत्तर इसका सही है? बारह प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? गर्म और आर्द्र। साथ हमारा यह अध्याय खत्म होता है। हमने इसके सारे प्रश्न उत्तर पढ़े। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब मिलेंगे अगले सातवें अध्याय के साथ में। धन्यवाद।